तो हेलो, एक बार और आप लोगों का स्वागत है अपने YouTube channel Abhi verma में। दोस्तों, मैंने आप लोगों को कुछ दिन पहले बता रखा था कि अपने चैनल पर एक नए सर आ रहे हैं जो कि आप लोगों को सारे सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। तो वो सर तो नहीं आए अपने चैनल पर, लेकिन उन्होंने अपना एक चैनल बनाया है जिसका नाम है study class. हम उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप लोग जा कर के वहाँ से चेक कर लीजिएगा चैनल को। और वहाँ पर जाइए, बहुत ही अच्छा से सारे सब्जेक्ट वहाँ पर पढ़ाए जाते हैं, जैसे कि इंग्लिश पढ़ाया जाता है, मैथ पढ़ाया जाता है, विज्ञान पढ़ाया जाता है। और केवल उन्होंने उन्होंने मेरे को बोला है कि आप बाल विकास पढ़ाइए, मैं मैं तो बाल विकास और आप लोगों को ये जो दूसरा क्वेश्चन पेपर है समसामयिक समाज में शिक्षा, वही आप लोगों को पढ़ाऊँगा। तो आप लोग यहाँ से वो पढ़ लीजिएगा और और सारे सब्जेक्ट्स वहाँ से भी कर लीजिएगा। चलो तो देखो, अपना लोग पढ़ रहे थे बाल्यावस्था एवं बाल विकास में गत्यात्मक विकास, जिसको क्रियात्मक विकास भी बोलते हैं। उसमें अभी अपना लोग किस चीज़ पर थे, तो गामक कौशल के विकास पर। तो देखिए क्या कहते हैं कि क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है उसको देखिए क्या लिखे हैं कि बालकों में गामक कौशल के विकास का महत्व बताइए। गामक कौशल के विकास का महत्व क्या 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 हो सकता है? सबसे पहले बालक का क्या होना चाहिए? अच्छा स्वास्थ्य होना चाहिए, समाजीकरण होना चाहिए, आत्मनिर्भरता होना चाहिए, व्यक्तित्व विकास में महत्वपूर्ण योगदान। जो गामक कौशल के महत्व होता है वह किस किस में? तो अच्छा स्वास्थ्य। अच्छा स्वास्थ्य कैसे? देखो क्या होता है कि बालक का गामक या क्रियात्मक विकास जितना अच्छा होगा, बालक में उतनी ही अधिक क्रियाशीलता होगी, बालक में उतनी ही अधिक क्या होगी? एक्टिविटी होगी। कब होगी एक्टिविटी? जब वह क्रियात्मक, जब उनमें क्रियात्मक विकास अच्छा से होगा। ठीक, अधिक क्रियाशीलता अच्छे स्वास्थ्य की परिचय परिचायक होता है। मतलब अच्छा से एक्टिविटी करेगा तभी तो बोला जाएगा कि यह बच्चा स्वस्थ है। अगर आप आप अपने ऊपर लो, कभी-कभी आप जब बीमार पड़ते होंगे तो देखते होंगे कि पूरा शरीर क्या हो जाता है, सुस्त हो जाता है। जैसे अभी जिस प्रकार का अभी मौसम चल रहा है, मतलब हवा बह रहा है, इसको हमारे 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 इलाका में इसको बोला जाता है पछिया हवा। जब पछिया हवा बहता है तो शरीर क्या हो जाता है, सुस्त हो जाता है। तो सुस्त हो जाता है तो क्या करता है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता रहता है, हमेशा नींद आता रहता है। तो इस टाइप का होता रहता है। तो इसके लिए क्या है, अच्छा स्वास्थ्य जरूरी होता है। ठीक, अच्छे शारीरिक स्वास्थ्य वाले बच्चे मानसिक रूप से भी क्या होते हैं, स्वस्थ होते हैं और प्रसन्न रहते हैं। अतः अतः क्या होता है कि बालक का शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य बहुत कुछ बालक की क्रियात्मक योग्यताओं और कौशलों के विचार पर आधारित होता है। ठीक ना। चलिए अभी देखिए समाजीकरण। समाजीकरण क्या होता है, देखो जो बच्चा एक्टिविटी करेगा, ठीक है, जो बच्चा एक्टिविटी करेगा उन्हीं का आप लोग देखेंगे कि ज़्यादा फ्रेंड्स होता है। ठीक है, जो बच्चा ज़्यादा खेल कूद में ध्यान देता है उन्हीं का फ्रेंड्स होता है। कुछ बच्चों को स्कूल में आप लोग देखते होंगे कि एकदम मुंह मुंह नीचा करके जैसे मनु मनहू क्या कहते हैं उसको, आ, मतलब साइड साइड रहता है, मतलब बैठा रहता है। उस बच्चों का बच्चों का आप लोग देखिएगा ना दोस्त होता है, कुछ नहीं होता, उसको पढ़ाई में भी नहीं मन लगता है। लेकिन जो बच्चा का बच्चा एक्टिविटी ज़्यादा करता है उनका अच्छा स्वास्थ्य भी रहता है, पढ़ाई में भी मन लगता है और उनके फ्रेंड्स भी अच्छे अच्छे होते हैं और बहुत ज़्यादा होते हैं। तो फ्रेंड्स होंगे तभी तो समाजीकरण हो पाएगा।
इसके बाद क्या था, आत्मनिर्भरता क्या होता है। देखिए कॉन्फिडेंस लेवल, आत्मनिर्भरता क्या हुआ, कॉन्फिडेंस लेवल। जन्म के समय क्या होता है, सब बालक क्या होते हैं, असहाय होते हैं, मतलब उन वह किसी के साथ किसी के साथ दोस्ती करके बच्चा पैदा होता है, नहीं ना पैदा होता है, इसको यहाँ पर आकर के दोस्ती करना पड़ता है, वो कुछ भी नहीं सीखा रहता है। इसके बाद क्या करता है, वह पूर्णतः दूसरे पर आश्रित होते हैं। जब पैदा होते हैं तो वो क्या करते हैं, पूर्णतः दूसरे पर आश्रित होते हैं, ठीक है। इसके बाद क्रियात्मक योग्यताओं और कौशलों के विकास के साथ साथ आत्मनिर्भर तो होता जाता है। फिर क्या करता है कि धीरे धीरे वो उठने लगते हैं, बैठने लगते हैं, चलने लग जाते हैं, फिर अपने हाथों से खाने पीने लगते हैं, कपड़े पहनने लगते हैं, नहाने लगते हैं, ये सब क्या करने लगते हैं, खुद से खुद करने लगते हैं। इससे क्या होता है कि बालक में कॉन्फिडेंस क्या होता है, बढ़ता चला जाता है, ठीक। इसके बाद था व्यक्तित्व विकास में महत्वपूर्ण योगदान। व्यक्तित्व विकास में महत्वपूर्ण योगदान क्या होता है कि बालक की क्रियात्मक योग्यताओं और कौशलों का विकास बालक के व्यक्तित्व को महत्वपूर्ण ढंग से प्रभावित करता है, ठीक। अच्छे गामक विकास के अस्वस्थ में बालक का परिवार, खेल के साथियों और विद्यालयों आदि सभी क्षेत्रों में क्या होते हैं, समायोजन अच्छा रहता है, ठीक ना। चलिए तो अभी आप देखेंगे कि बालक के गत्यात्मक विकास का वर्णन कीजिए। देखिए इस, इस क्वेश्चन को आप कर लीजिएगा तो गत्यात्मक विकास से रिलेटेड आप लोगों के पास बहुत सारे नोट्स हो जाएंगे, बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स आप लोगों का क्लियर हो जाएगा, बहुत चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसका ट्रिक है याद करने का क्या, सिर धर हाथ पैर की दिशा, मतलब सिर से शुरू होगा और कहाँ तक, पैर की दिशा तक। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आप लोगों को पढ़ाए थे कि गत्यात्मक विकास की दिशा किधर से किधर होती है, तो कहाँ से कहाँ, सिर से पैर की ओर, कहाँ से कहाँ, सिर से पैर की ओर। तो देखिए सिर के क्षेत्र में क्रियात्मक विकास जब होता है तो क्या होता है, देखो एक महीने का जब बालक होता है तो वह पेट के सहारे उसको लिटाया जाए तो वह सिर को क्या करता है, थोड़ा सा उठाता है, ठीक है। एक माह का बच्चा क्या करेगा, सिर को थोड़ा सा उठा सकता है, ठीक। इसके बाद क्या होता है, दो माह के बालक को यदि पेट के बल लिटा लिटा दिया जाए तो वह अपने सिर को तीस डिग्री के कोण, कितना पर, तीस डिग्री के कोण से कुछ सेकंड के लिए उठा सकता है, ठीक। बाद चार माह के बालक को यदि इस स्थिति में लिटाया जाए तो वह क्या कर सकता है, अपने हाथ का सहारा लेकर सिर को उठा सकता है, ठीक। इधर पाँच माह, पाँच या छः माह के बालक को यदि बैठाया जाए तो वह बैठ, वह बैठे बैठे अपनी गर्दन को थोड़ा बहुत इधर उधर घुमा सकते हैं। सिर के क्षेत्र में एक प्रमुख क्रियात्मक विकास नेत्र नेत्र समन्वय होता है, जो जन्म के कुछ घंटों तक नेत्रों में न के बराबर होता है। अब नेत्र समन्वय क्या होता है ये आप लोग साइंस में पढ़े होंगे, बताने का हमको नहीं लगता है कि कुछ ज़रूरत होगा, सब बच्चे यहाँ पर साइंस के ही होंगे, हमको जहाँ तक उम्मीद है। चलिए इसके बाद दूसरा क्या था कि धड़ के क्षेत्र में क्रियात्मक विकास क्या होता है, धड़ के क्षेत्र में क्रियात्मक विकास। इसमें देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ हम लिख दिए हैं आप लोगों को। बचपन में मुख्यतः दो क्रियाओं का विकास होता है, क्या होता है धड़ के क्षेत्र में, उलटना या लुढ़कना, दूसरा बैठना है। तो ये नोट्स आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम अपना कौन सा है, Abhi verma क्वेस्ट में डी नहीं डी एल एड नोट्स, अभी इसके बाद ब्रैकेट में Abhi verma, और नहीं मिल रहा है तो आप लोगों को लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जा करके ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसमें क्या था इसका भी आप लोगों को यहाँ पर हम पढ़ करके आप लोगों को सुना देते हैं। देखिए क्या था कि धर के क्षेत्र में, बचपन में धर के क्षेत्र में मुख्यतः दो क्रियाओं का विकास होता है, प्रथम उलटना या लुढ़कना और दूसरा क्या होता है, बैठना। जन्म के लगभग पचास दिनों तक बालक करवट नहीं ले सकता है, परंतु दो माह की अवस्था में क्या करता है, वह करवट से पीठ के बल घूम सकता है। फिर चार माह की अवस्था तक बालक यदि पीठ के बल लेटता है तो वह करवट ले सकता है। छः माह की आयु तक बालक किधर भी करवट ले सकता है, यहाँ तक कि वह अपना शरीर को पूरा रोल कर सकता है। इस प्रकार घूमने अथवा करवट लेने में बालक पहले सिर पहले अपने सिर को मोड़ता है, फिर धड़ और फिर पैर को, ठीक है। तो हमको उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये भी क्लियर हो चुका होगा। अब देखिए क्या होता है कि भुजाओं और हाथों में क्रियात्मक विकास। जब भुजाओं और हाथों में क्रिया क्रियात्मक विकास होता है, क्या होता है, मुख्य विकास में क्या होता है, पकड़ना, ठीक। इसका वस्तु को पकड़ने की क्षमता कब आती है बालक में, तो पाँच माह में। इस वस्तु को मुट्ठी से पकड़ने की क्रिया कब करने लगता है, लगभग सात माह में, ठीक। ये सब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, इस सबको आप लोग नोट कर लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। देखिए क्या कहता है, भुजाओं और हाथों के क्षेत्र में जिन क्रि जिन क्रियात्मक क्षमताओं का विकास बचपन में होता है उनमें पकड़ने की क्रिया क्या होती है, मुख्य होती है। यद्यपि हाथ और उंगलियों में कौशलों का विकास बचपन में न होकर बाल्यावस्था में अधिक होता है, परंतु वस्तुओं को पकड़ने और छांटने आदि की क्रियाओं का विकास बचपन में ही हो जाता है। जन्म के कुछ ही दिनों बाद हाथ में सुरक्षात्मक गतियां देखी जाती है, परंतु पर्याप्त मात्रा में ये गतियां दूसरे माह के अंत तक विकसित हो जाती है। यद्यपि वस्तुओं को पकड़ने की क्षमता लगभग पाँच माह की आयु में ही विकसित होने लगती है, मुट्ठी से पकड़ने की क्रिया लगभग कितना में, सात माह की आयु तक प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। ये सब था, तो इसको आप लोग नोट करिए। इसके बाद लास्ट क्या है, पैरों में क्रियात्मक विकास, ठीक है, पैरों में क्रियात्मक विकास। इसमें इसमें देखिए क्या होता है कि मुख्य मुख्य विकास क्या क्या है, चलना, दौड़ना, उछलना, कूदना, सीधी चढ़ना, नाचना आदि। तो इस टाइप से आप लोग पढ़िएगा तो आप लोगों को खुद भी याद रह जाएगा और नोट्स भी आप लोगों का तैयार हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि आप लोगों को एकदम लॉन्ग नोट नहीं बनाना है, शॉर्ट नोट बनाना है, ठीक है, जिससे हमको क्वेश्चंस याद रहेगा। बाकी बाकी तो आपका किताब में लिखा ही रहता है, किताब को तो रीड आप लोगों को करना ही पड़ेगा, जिससे क्या होगा एक बार में आप लोग पढ़िएगा और समझ जाएगा, नहीं समझिएगा तो आप लोग हमको बताइए, फिर नहीं समझिएगा तो आप मंद बुद्धि होंगे, आप समझ जाएंगे, ठीक है। इस इसके बाद क्या होता है, पैर मारने या पैर चलाने की क्रियाओं का विकास गर्भकालीन अवस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। इसमें क्या होता है, पैर मारने या पैर चलाने की क्रिया का विकास कब प्रारंभ हो जाता है, गर्भकालीन अवस्था से ही। यह भी ऑब्जेक्टिव टाइम में आता है, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्या है, जन्म के बाद बालक में पैर चलाने या पैर मारने की गतियां कुछ अधिक बढ़ जाती है। लगभग छः माह का बालक जब घूमता है तो वह पैरों का भी सहारा लेता है। सबसे पहले बालक घूमने में के कितने दिन का बालक घूमने में पैरों का सहारा लेता है, तो छः माह का। कितना, छः माह का, ठीक।
लगभग दस माह का बालक किसी चीज़ का सहारा लेकर खड़ा होने लग जाता है। लगभग साढ़े दस साल का बालक लगभग एक मिनट बिना किसी सहारे को खड़ा रह सकता है। हरलॉक एक और हरलॉक के बारे में अपना लोग कभी जानेंगे। अभी के लिए इतना ही, आज इतना ही है इस वीडियो में। आप लोगों को उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों कल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पर नोट्स हम बना चुके हैं, मेरे पास समय नहीं था इसलिए हमने पढ़ा रहे थे, नहीं तो पूरा नोट्स तैयार है। क्रियात्मक विकास से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस अब आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चलिए तो इतना आप लोगों को नोट कर लीजिएगा और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड जो चैनल का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर ज़रूर जा कर के विजिट करना, बहुत अच्छे से पढ़ाया जाता है वहाँ पर भी। आप लोग को, आप लोगों के लिए इतना चीज़ काफ़ी है। चलिए।